एक ऐसा bollywood सुपरस्टार जो अपने करियर के पीक पर है, वो पिछले कुछ सालों में कई सुपरहिट और कल्ट क्लासिक्स दे चुका है। वो हिंदुस्तान के साथ साथ पूरी दुनिया में फेमस है, लेकिन फिर अचानक उसके साथ एक ऐसा जानलेवा हादसा होता है जिसके बाद वो जिंदा बचेगा या नहीं ये किसी को नहीं पता। This was the situation of Amitabh Bachchan in 1982। ये इंसिडेंट था क्या और कैसे amitabh bachchan ने इस इंसिडेंट के महज कुछ ही महीनों में रिकवरी की और एक धमाकेदार कमबैक किया। वहीं किसी और का करियर इस इंसिडेंट की वजह से डिस्ट्रॉय हो गया। ये सारी चीजें जानेंगे FILMY GURU की इस वीडियो में। सो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को तो सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलो फिर वीडियो शुरू करते हैं। amitabh bachchan ने 1969 में छोटे रोल से अपने फिल्मी करियर की शुरुआत की और 1973 में जाकर उन्हें अपने करियर का पहला ब्रेक थ्रू फिल्म जंजीर के साथ मिला, which introduced his iconic angry young man persona. Zanjeer के बाद amitabh bachchan ने कई क्रिटिकली एंड कमर्शियल हिट्स दी, जैसे Deewar, Sholay, Amar Akbar Anthony and many more. And 1980s आते आते amitabh bachchan ऑलरेडी अपने आप को बिगेस्ट सुपरस्टार ऑफ bollywood बना चुके थे और amitabh bachchan हिंदुस्तान का एक हाउस होल्ड नेम बन चुके थे। लेकिन फिर डेट आती है 26 ऑफ जुलाई 1982। जगह थी बेंगलोर यूनिवर्सिटी कैंपस। उस दिन amitabh bachchan अपनी अगली फिल्म Coolie की शूटिंग कर रहे थे, जिसमें उनका puneet issar के साथ एक फाइट सीन था। ओरिजिनली इस सीन में puneet issar के amitabh bachchan को पंच मारने के बाद amitabh bachchan को उछलकर नीचे गिर जाना था, लेकिन असल में जब puneet issar ने पंच मारा तब amitabh bachchan गलत टाइम पर उछले, जिसकी वजह से ये जोरदार पंच सीधा उनके पेट में लगा। इस पंच की वजह से वो सीधा टेबल पर गिरे, जहां पर उस टेबल का कोना भी उनके पेट में लग गया और वो सीधा जमीन पर गिर गए। उन्हें फौरन बेंगलोर के एक हॉस्पिटल में ले जाया गया। अब तक सारे लोग यही सोच रहे थे कि ये एक नॉर्मल सी इंजरी है, लेकिन टेस्ट कंडक्ट कराने के बाद ये पता चला कि इंजरी काफी सीरियस है, जिसके बाद amitabh bachchan का इनिशियल ट्रीटमेंट शुरू होता है, लेकिन उनकी कंडीशन लगातार सीरियस होती जा रही थी। बेटर ट्रीटमेंट के लिए amitabh bachchan को बेंगलोर से मुंबई लाया जाता है, जहां amitabh bachchan पर कई सारी सर्जरीज परफॉर्म की जाती है। इस दौरान उनकी कंडीशन इतनी सीरियस हो गई थी कि कई लोग ये भी कह रहे थे कि amitabh bachchan अब शायद जिंदा नहीं बचेंगे। पूरा देश सदमे में था। जगह-जगह पर लोग amitabh bachchan के लिए प्रार्थनाएं कर रहे थे। इसी दौरान amitabh bachchan को ब्लड की भी जरूरत थी, जिसके लिए 200 amitabh bachchan फैंस ने 60 बॉटल्स ऑफ ब्लड डोनेट किया। और इस ब्लड डोनेशन के दौरान कुछ ऐसा भी हुआ था जिससे फ्यूचर में जाकर amitabh bachchan को बहुत बड़ी प्रॉब्लम होने वाली थी, एंड इसके बाद वीडियो में हम आगे करेंगे। वहीं ट्रीटमेंट के दौरान एक वक्त ऐसा भी आया था जब amitabh bachchan को कुछ मिनटों के लिए क्लिनिकली डेड डिक्लेयर कर दिया गया था, लेकिन करोड़ों लोगों की प्रार्थनाएं और डॉक्टर्स की कोशिशों की वजह से Amitabh Bachchan मौत के मुंह से वापस आ गए। वहीं दूसरी ओर puneet issar को काफी ज्यादा हेट मिल रही थी। उसी बीच वो अपनी वाइफ के साथ हॉस्पिटल में amitabh bachchan से मिलने जाते हैं। वो amitabh bachchan से माफी मांगते हैं, जिस पर amitabh bachchan उनसे कहते हैं कि रिलैक्स, ऐसा होता रहता है। फाइनली इस हादसे के दो महीने बाद amitabh bachchan को हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कर दिया गया। वो अगले तीन महीनों में पूरी तरह रिकवर हो जाते हैं और उस हादसे के महज पांच महीनों बाद ही सेवेंथ जनवरी 1983 को वो फिल्म Coolie की शूटिंग करने के लिए वापस आ जाते हैं, जहां पर सेट पर आ जाने के बाद उस वक्त के कई बड़े सेलिब्रिटीज ने amitabh bachchan को शुभकामनाएं दी, जैसे कि अमजद खान, धर्मेंद्र वगैरह। सेट पर वापस आने के बाद amitabh bachchan डायरेक्टर Manmohan Desai से कहकर सबसे पहले उसी सीन की शूटिंग करते हैं जिसके दौरान उन्हें ये इंजरी हुई थी, और इस बार ये शॉट सिंगल टेक में पूरा हो जाता है। फाइनली फिल्म की शूटिंग पूरी होती है एंड ये फिल्म सेकेंड दिसंबर 1983 को रिलीज होती है and it became a major blockbuster और ये 1983 की हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म भी बन जाती है। एंड आई एम श्योर कि ये फिल्म तुमने जरूर देखी होगी। फिल्म में amitabh bachchan की चोट वाले सीन पर फ्रेम फ्रीज करके टेक्स्ट के थ्रू ये बताया गया है कि इसी शॉट के दौरान amitabh bachchan को इंजरी हुई थी। ये इंसिडेंट यही खत्म नहीं होता। इस इंसिडेंट के दौरान कई सारी इंटरेस्टिंग चीजें हुई थी, जैसा कि इस इंसिडेंट की वजह से इस पूरी फिल्म की एंडिंग को ही चेंज कर दिया गया था। ओरिजिनल स्क्रिप्ट के हिसाब से amitabh bachchan के कैरेक्टर Iqbal को फिल्म की एंड में Kader Khan का कैरेक्टर Zafar मार देता है, मगर इस इंसिडेंट के हो जाने पर जिस तरह से amitabh bachchan मौत के मुंह से वापस आए थे, अगर वो इस फिल्म में मर जाते तो ये फिल्म के ऊपर एक निगेटिव इम्पैक्ट होता। साथ ही ऑडियंस भी इसे ज्यादा पसंद नहीं करती, जिस वजह से डायरेक्टर Manmohan Desai ने ये एंडिंग चेंज कर दी और नई एंडिंग में Iqbal after being shot by Zafar operation के बाद ठीक हो जाता है। और ऐसा इसलिए किया जाता है कि ये थोड़ा सा इस रियल इंसिडेंट को भी रिजेंबल करता है। amitabh bachchan के लिए ये इंसिडेंट यही खत्म नहीं हुआ। ड्यूरिंग दिस इंसिडेंट उन्हें जो ब्लड डोनेट किया गया था उसमें एक शख्स अपना हेपेटाइटिस बी वायरस से इन्फेक्टेड ब्लड अनजाने में amitabh bachchan को डोनेट कर देता है। हेपेटाइटिस बी एक ऐसा वायरस है जो लीवर को खराब कर देता है एंड इस वायरस का पता amitabh bachchan को कई सालों बाद साल 2000 में लगा। इस वायरस की वजह से उनका 75% लीवर खराब हो चुका है। अब जिसकी वजह से ये इंसिडेंट हुआ, यानी puneet issar, लिटरली उनका करियर ही तबाह हो गया। After the incident puneet issar को कोई भी अपनी फिल्मों में लेने के लिए तैयार नहीं था। मजबूरन उन्हें बी ग्रेड मूवीज में काम करना पड़ा अंटिल बी आर चोपड़ा की महाभारत में उन्हें दुर्योधन का रोल मिला, जिसके बाद जाकर उन्हें थोड़ी बहुत रिकग्निशन मिलने लगी। सो ये थी amitabh bachchan की एक ट्रेजिक स्टोरी। आई होप ये वीडियो तुमको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को प्लीज लाइक और शेयर कीजिए और ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को भी प्लीज सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye.